welcome back to the expert trainings हमारे Fiverr complete course में इस course में हम Fiverr को a to z complete देखेंगे और पढ़ेंगे किस तरह हमने इस पड़ पर account बनाना है और कैसे करना है इसमें मैं complete explain करने की पूरी कोशिश करूँगा कि एक professional account में और एक beginner account में क्या difference है और आपको orders क्यों नहीं मिल रहे हैं किस तरह आप account setup करेंगे तो फिर आपको orders मिलेंगे तो इसमें मैं complete आपको complete course दोंगा इंशाला तो कोशिश करिए कि इस course को पूरा देखिए और मेरे चैनल को जरूर सबस्क्राइब कर लें ग्रूप्स में हमारा जो ग्रूप है उसको भी जॉइन कर ले मैं live session भी करता हूँ उदर सो चलिए start करते हैं start करते हैं हमारे fiverr के course की तरफ ठीक हो गया आपकी skill का नाम भी हो सकता है ठीक है ना आपका एक अच्छी सी आप जैसे मेरी जो है बी expert training के नाम से मेरा चैनल है तो मैं क्या करता हूँ मेरे जहन में बात आरी मैं बी expert designers बना लेता हूँ अकाउंट ठीक है अब उस ही name से email होना चाहिए उस ही name से बगएदर जो social accounts हैं वो भी होने चाहिए जो आपने उसके साथ attach करना है ताकि उसकी पूरी branding हो जाए ठीक हो गया उसके बाद next रूली है कि आपने description जो है ना वो short लिखनी है और unique लिखनी है ठीक है short लिखने से मुराद है कि इतनी short भी नहीं होनी चाहिए कि दो लाइनों पर ही खतम हो जाए और इतनी long भी नहीं होनी चाहिए कि आप उसमें लिख दे मैं यह यह करता हूं मेरी कि यह education है किसी ने आपके education से किसी ने आपके experience है कुछ भी नहीं लेना हर बंदा आप से काम लेने के लिए उदर आता है तो कोशिश करें चोटी description लिखें जिसमें मैं आपको लिख कर भी दिखाता हूं कि किस तरह लिखनी है जिसमें आपने बस बताया हो कि मैं client के लिए यह कर सकता हूं और मेरा यह experience है बस्वके सबसे पहले अपनी जहाए सर्विस के बारे में बताने कि आप उसके लिए क्या कर सकते है देन अपने बारे में बताओ कि आपका क्या experience है next next हम बात करते है skills की कुछ लोग होते हैं कि account किसी और skill का बना लेते हैं और profile जो है वो मतलब कि profile किसी और skill का बना लेते हैं उनकी expertise या उनका interest कोई और होता है उनको orders ही नहीं मिल रहे होते हैं मतलब कि उन्हें सिलेक्ट के account बनाते हैं को जो skills की होती है वो कुछ और होती है गिक्स होनों ने कुछ और skills के बनाया होता है तो एक mess create हो जाता है जिसकी वज़ाद से उन्हें orders नहीं आ रहे होते तो ये बहुत बड़ी वज़ा है लेकिन ये beginner लोग करते हैं जिनको भी तक फाइवर का नहीं पता होता तो ये beginner से advance तक complete course है इसे पू अब चोटी सी company खोल रहे है ना तो उसमें आफ फेस्बुक पेज लाजमी बनाएं ताके आप क्लाइंट को दिखा सकेंगा ये देखो मेरा पेज़ भी है तो रहासा professional एक behavior हो जाता है उसके बाद अपनी profile को complete verify करें complete email verification उसकी करें phone number verification उसकी करें खुआओ आप किस भी मुलक से है phone number verification अगर लाजमी है countries में तो आप जरूर करें उसके बाद अपने profile को complete 100% करें उसके बाद तो उसके बाद हम next चलते हैं बारी के हमने name और description कैसे लिखनी है ठीक है ये presentation के बाद हम कोशिच करेंगे कोशिच ने इंशाला मैं आपके सामने account setup करूँगा ठीक है उसके बा नाम और description कैसे लिखने है ठीक है नेम तो हमारा हो गया कि अगर तो हमारी service के साथ हमारा कोई अच्छा सा नेम collaboration बन रहा है जैसे बी expert designers तो अच्छा लग रहा है लेकिन अगर ऐसा नहीं है जैसे मैंने last session में हमने देखा था लोगों ने अपना नाम जो है राना ये रखा देखो ये जाते हैं पाकस्तान तक में तो हुद हैं बाइर आपको कोई भी नहीं जानता तो कोशिश करो कि नाम कुछ ऐसा attractive सा रुखो कि client देखे आपका और कहे के नहीं ये professional लग रहा है इससे बात करते हैं कमस कम वापसे बात जरूर करेगा then communication skill पर depend करते है कि आप उसको किस तरह हैंडल कर लेते हो ठीक हो गया उसके बाद उसके बाद हमारी जो description होती है ना उसके अंदर सिर्फ दो main points होने चाहिए हैं दो main points के लावा कुछ भी नहीं होना चाहिए अंदर कोई भी दर उदर की बात नहीं करनी एक एक यह कि आपकी जो service है वो ताके सबसे पहरे description में अपने मतलब कि अगर for example में आप अपने बारे में बताएंगे और अपने बारे में इतना नहीं बताने लग जाना ताके वो दो लाइने की बजाए वो छे साथ आट लाइन ऑपर बात चली जाए ठीक है यह मैंने आपको एक example दिया है next तो next time चलते हैं हम Fiverr की website देखते हैं चिक है तो यह है चलते हैं और आगे चलते हैं तो यह है हमारे पास Fiverr open वाव है ठीक है और इसमें जो marketplaces है वो graphic designer है marketing, digital marketing है, writing and translations है, video animations है, music and audio है, programming, tech, business and lifestyle ठीक है तो यह बहुत सारी skills हैं तो सबसे पहले हम थोड़ी सी research कर लेते हैं कि web designer किस तरह के काम कर रहे हैं ठीक है तो मैं यहां लिखता हूँ web designers ताकि मुझे पता लग जाए के मेरे competitors किस तरह के हैं और मैंने इनको किस तरह लेकर चलना है, अपनी working को किस तरह लेकर चलना है, मेरा profile कमस कम, इन से ज्यादा strong होना चाहिए, ठीक है तो यह आगई यह बात, यहां मैं देख रहा हूँ कि लोग काम कर रहे हैं, 4.9 rating के साथ है, 5.0 rating है और उसके बाद काफी सारी यहां prof gigs बनी ही है, और देख रहे हैं आपके complete 6678 यहां के 6688 इसमें जो है services आ चुकी है, अब इतना बड़ा competition है, यह वैसे बड़ा नहीं है, देखने में बड़ा लगता है, लेकिन यह कोई competition नहीं है अब इस competition में आपने अपने gig लानी है, और यह हम लाएंगे भी, ठीक है, तो उसके बाद आप बात कर रहे हैं कि यह देखिए, इनके thumbnails लिकें कितने attractive है, मैंने research की थी उपर search किया था, मैंने web designer की, ठीक है I will create beautiful user interface UX design for your mobile app and web application यानिके एक web designer है, उसने एक बंदा या, उसने कहा है कि मैं जायर सी बात है, जो बंदा website बनाता है उसको कभी, कभी, कभी ना कभी, application की जरुद भी पढ़ जाती है, अगर वो सही चाल रहा है, तो वो application भी बनवाएगा, तो उसने कहा किया है, उसने एक तीर से दो शिकार कि है, यानिके उसने कहा है कि मैं आपके लिए website भी design करूँगी और application भी design करूँगी, ठीक है, अभी इसके लिए ये दो लग लग गीग भी बना सकती थी, ठीक है, लेकिन इसने एक ही बनाया, नेक्स्ट हम बात करते हैं, नीचे चले जाएं, यह देखिए, यह कितनी attractive चीज ह है, gig जो है, इनने जो thumbnail बनाया है, यह बहुत ज़्यादा attractive है, अपने original work के साथ बनाया हुआ है, पता लग रहा है, तो बाद उकात ऐसा होता है कि हमें चाहिए कि हम जो services दे रहे हैं, यह जो software's use करें, देखो, web developer होता है न, वो कोई software use नहीं करता है, वो languages or scripts use करता है, तो व जो software's होते हैं, वो यूज करने है, तो वो क्या करेंगा, उसने देखिए है, अपने अंदर यहाँ, thumbnail में logo show किया हुआ है, उसके बाद एक और मज़दार चीज है, कि अगर आपको whiteboard animation या कोई भी ऐसी video आप बना सकते हैं, जो commercial video होती है, तो दाज नहीं बनाएं, कि इस से आपका बहुत ज्यादा फायदा होगा, क्लाइंट्स अब mostly किसी के पास इतना टाइम नहीं है, कि मैं अब इसको यह top rated seller है, माशाला, तब मैं इसको zoom करके नहीं देखिए हैं, मैं लाजमी इस video को देखना पसंद कोई हैं, अपने बगा लग जाए हैं, यह तो आगे हम चलत अब नेक्स्ट बात चलते हैं, आगे एक और स्किल को हम सर्च कर लेते हैं, हम देख लेते हैं, ग्रैफिक डिजाइनर की, ठीक है? हमने अपनी चीजों को, अपने गिख को, अपने प्रोफाइल को जिस तरह हम प्रिप्रिजेंट कर दिया, हम म ken सतनी ओडर आएगा, अगर अपने प्रोफाइल को रिप्रिजेंट अच्छा कर दिया, अब नेक्स्ट चलो, अभी या देको इसके बाद ऐा हैं लिक क्या दिए एन्य ग्रैफिक डिजाइन के हख में काफी हट तक मुत्तफिक हूं कि इसमें सारी कि सारी सर्विस आजाती है शो नहीं करना परता हूं कुछ भी ग्राफिक्स का गाम कोई भी दे देता लेकिन अब जितना वाच झालें नहीं चाहिए कि हम एक या एकाथ गिक तो इसने बियुद्न की के पास ही आएगा जू है तो हम बनाने लगैँ प्रफाइल डिजाइनर पे निर्टा Vad है ठीक Hasco और यह बाई लेवल टू से ले रहा हैं और यह देखें अच्छी वीडियो इन्होंने लगाई विया उसके पाद थम्नेल्स मॉस्ट्री कोशिश करें तुम्नेल्स अपने बनाए एक सॉफ्टर है फोटो जेट का उस पर थम्नेल्स असानी से बन जाते हैं कोई तना बरा मसला नह जोईन पे आप फेस्बूक के थूब जोईन कर सकते हैं Google के थूब जोईन कर सकते हैं तो यहां मैं अपना इमेल डालता हूँ वी एक्स पर ट्स आइनर्स डिसाइनर्स डिसाइनर्स ने यह मैंने डाला और यह मैं कंटिन्यू करती है ठीक है अब अब याद रखिए कि जो यह बोटपमने होता अब त्रपारा इसको चेंज कैंड नहीं टीन है तो यह मैं ऐसमा यूजरनिम ढालता हूं यूरूरा वा उजूारा हो जालता है तो मैं डाल जेता हूं ओधुप बीधे शन्रें हमारा एक्सैप्ट होगे है और स्पेस डूसर ने में नहीं होती ठीक तो बी-ittä delsब हमारा exciting रहा हुत कर यह थे हम दो पास्वर्ट की पास्व लिए अपना रख लें जो आपने रखना है कि नेक्स्ट हम इसको जोईन कर लेते हैं कि यह हमने फाइब को जोईन कर लिया तो मतलब कि अपने डिसान जो है नाम और इमेल जो है नाधरा सोच समझ के रख लिए अब उसके बाद आप फाइवर के परफाइल में होता ही हुआए कि आपका एक यह एकाॉंट रहता है जो के सेलर भी उता और बाइर भी होता है जो के हमारा प्रोफाइल जो है ना एक छोटा सा जो है ना भी हमने लॉग इन का लिए है अब हम बात करते हैं के और अकॉंटचे इम्हेट चाहिस को गया वह कहेρα है कि अपना अकॉंट जो है ना वैक्टिवेट कर लो तो मैं यह मेल पर जाता हूं और मैं एक्टिवेट कर लेता यह confirmation अगर आप यह नहीं करते तो तक्रीबन मेरा ख्याल में टू वीक्स के बाद यह आपके अकाउंट कर देतें तो इसका नुकसान भी होता है तो कर लेना चाहिए हमें हमेशा तो यह हमने verify का लिया और यह हमारा अकाउंट जो है यह verify हो चुका है इमेल से उसके बाद वारी आ जाती है कि हमने next profile कैसे setup करने तो यह आपके पास fiber pro है इसमें जो फ्राइवर की जो premium service हम यूज कर सकते हैं वो है और become a seller और messages save orders जो आपने orders कि हूँ है ठीक है यह इस वक्त आपका buyer profile खुला हुआ है अब आ जाते हैं become a seller पर become a seller की बात करते हैं तो यह आपको seller profile पर ले जाता है सेल करते हैं अपनी चीज़े उसके बाद हम बात करते हैं यहां dashboard की manage request की post request की अगर हम किसी को referral link बेचते हैं तो हम hundred dollar के रौन बहुत कमा सकते हैं लेकिन एक link से नहीं और मजीद process होता है वो देख लीजेगा उसके बाद आ जाती है Fiverr profile पर पर अगर हम click करते हैं तो जो यह profile बनेगा न यह होगा seller के लिए भी और buyer के लिए भी आपने जहें में क्या करना है आपने जहें में यह रहके profile बनाना है कि आप ऐसा seller profile बना रहे हैं ठीक है ठीक हो गया अब यहां की बा रिजनल इंफरमेशन देनी है कुछ भी fake डालने के जोड़त नहीं है यह फाइवर पोच रहा है कि विच आप्शन बैस अब आगर आप बिजनसमेन है और यहां फ्रीलांसर है तो आप बता दें इसको ठीक है तो मैं एक हैदा फ्रीलांसर काम करता हूं उसके बाद वह कर र लिए तो हम यहा लिगते हैं यह मैं। कंप्लीट आफको जहना आई Τी एन आटी सफ़ोर्ट सर्विसस ठीक है यह मनें कर दिया यह यह आई टी में सब कुulen जाता है तो यह हमें सेалась कर लिया उसके बाद हम आते हैं प्रोफॉाइल पीक्चर के दुरफ प्रफॉाइल करते हैं वैसे तो मैंने एक लोगो भी बनाया हुआ इसका प्रफाइल पिक्चर के दिये लेकिन हम जो है ना फॉर्ट टाइम पिक्चर लगा लेते हैं यह मेरी लगा दिये वाली तो ये देखते हैं किये सैटर अधे यर्य किष्यार कर लिए कि धेश्यार के आफ़ातरा है आफनी आफने तो ने परकाँ एक आप खीशार अधने के यह थार ना 2ह लिद्ज ऐना फिरह इस ने थार भी क्रूमा प्राओं कर लए उसमें this वो लोगो बनाया वो हम शर्ट के ओपर लगा लें ठीक है ऐसा भी हो सकता है उसके बाद बात आ जाती है नीचे वाट्स योर स्टोरी टेल इन वन लाइन और ये बैसिकली एक आपका प्रोफाइल का स्लोगन होता है ठीक है ना लाइक कई कंपनी इसने बनाया होता है find it love it buy it इस तरह का कोई स्लोगन होता है तो आप internet से कि स्लोगन सेच कर लें यहां खुद अगर अपना लिक सकते हैं तो वह लिख लें तो अगर हम यहां स्लोगन लिखते हैं कुछ भी वी डिजाइन ये मेरे देन में आया है योर आइडियास ठीक है यह हमने लिख दिया ठीक है ना उसके बाद यहां वैसे आप I will be your designer भी लिख सकते हैं लेकिन जो खैर मैंने यह लिख दिया उसके बाद मैं इसको अब्डेट कर से तो यह चेंज़ेबल होता है यह अप यह देख लीजिएगा ठीक है उसके बार यह आ जाती है मैंने आपको बताया था कि किस तरह की होनी चाहिए कि दो में पॉइंट्स होने चाहिए उसके पर एक तो यह होना चाहिए कि आप अपने बारे में बताएं और अपनी सर्विस के बारे में बताएं सबसे पहले अपनी सर्विस के बारे में बताएं दैन आप अपने बारे मे होता है ठीक हो गया अब हम चलते हैं मैंने एक description लिकी तो थी मैं आपको दिखाता हूं कि अ कि अ कि अ कि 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 यह री वो description इस description में क्या हुआ इस description में मैंने लिखा के web and graphic designing is our first and the main step from where पहले मैंने एक अच्छी सी quotation बना दी है description एक जो content writer होता है ना वो इसको बढ़ी अची तरह समझता है मैं content writer नहीं हो लेकिन मैंने बस जिस तरह मैंने समझे जो है ना अपनी description को थोड़ा attractive बनाने के लिए मैंने वेब and graphic designing जो है ना वो मनें लिख दिया के यह कैसी चीज है जो के पहले स्टेप है इसके बाद ही बंदा आपने project की तरफ आगे बढ़ सकते है ज़रसी बाद है कोई भी चीज ऐसी नहीं है कि जो designing के बगार बनती हो IT की field में okay next next उसके बाद आजए designing is not only computer but it's an complete observation whatever यह मैंने बताया उसके बाद के यह complete observation का काम है उसके बाद it can be any website or logo the poster और website design ठीक हो गया next anyways तो यह मैंने एक च्छोटी सी description लिए ठीक है description लिख लिए कि उपर मैंने अपनी बताया है कि यह services है और यह डिजाइब यह बैब एंड ग्राफिक डिजाइन मतलब कर से में पा सबसे पहले मैंने ये दो वर्ड यूज किया है जो मेरी service है ठीक है उसके बाद मैंने इसके बारे में बताया है कि यह काम होता कैसा है उसके बाद मैंने बताया है कि मैं तुमारे लिए best बंदा हूं मेरा दो साल के experience ह है मैंने तने projects कि हुए है ठीक है रम इसको portfolio भी शो करेंगे इंचाला तो इसको मैंने copy किया और यहां मैं इस description में डाल देता हूं एडिट करके ठीक है यह मैं description डाल रहा हूं ऐसे तो यह छोटी से description बन जाती है अच्छी लग रही है अच्छो के कुछ ज्यादा बढ़ी निया security अंड़ यूरल को कह रहा है कि नौट बीन से वह कह रहा है कि आपने description में को यूरल यूज किया है इस टॉंट यूरल तो वैसे है कोई ही दुबारा ट्राय करके देखते हैं यह बिसिकली computer रहा है स्किप लिखा हुआ है स्किप को जो समझाना है उसने वही करना है तो हम इसको description को एक दफ़ा दुबारा लिख कर देखते हैं कि क्या रहा है यह जो लेक्चर बनाते हैं कि चुट चुट चीज़े सामने आ जाती है ना यह वह चीज़े होती है जो गौड गिफ्टेट चीज़े होती है अगर मैं हो मुझे पता है मैं इसको solve कर सकता हूं अगर एक कुछ बंदा है जो beginner है जिसने profile ही पहली तफ़ा बनाने वह बिचारा परिशान हो जाएगा कि मैं आप इसको किस तरह हैंडल करूं ठीक है यहां से मैं यह दोबारा सेव करता हूं उसने सेव कर लिया ठीक हो गया अब अब यह आ जाती है लेंग्वीजिस की ठीक है लेंग्वीजिज इसमें मॉस्ट यूजबर लेंग्वीजिज है ना वह लेंग्वीजिज में से जो मॉस्ट यूजबर लेंग्वीज है अब इंग्लिश इसको मेडिट करके ना basic नहीं होनी चाहिए यार कम सकम conversation level होना इसके बाद आप यहां अपनी अपनी जबान भी यूजब कर सकते हो मैंने कई दफार करते हैं दूर्दू में बाद किया कोई इतना मस्ला नहीं होता ठीक है और ऐसा कोई सी नहीं होता लेकिन चैट बॉक्स में आप जहना मतलके out of fiverr और fiverr से buy or payment lenuto की भी जिकर नीं कर सकते और कुछी सतरा का सी नहीं कर सकते ठीक है किसी evils email लीनें लिख सकते आप लिखने के तरीक के होते हैं लshiftरो के एतनी सारे स्किल्स हो जखें ऐँ मिक्स हभी हो जए मैं है इसजिशिस च्छार के लिए मैं ने प्रॉफाल डिवेल्मेंट की स्किल्स दाल रहा हूं तो यह था नो हैं ने मैं यह कर नहरें नहीं तो में यहां बनाता हूं वैब अब वेब डिवेल्टमेंट भी आ रहा है नीचे वेब डिसाइनर ठीक है यह मैं डाला एक्सपियेंस लेवल जो है मैं सब्सक्राइब को में भी णकुए बार टाल रहा है यह मैंने एक्सपर्टिस बास तके बाद हम इसमें वर्डप्रेस भी डाल सकते हैं क्योंके वर्डप्रेस टेक्नीकल वर्क नहीं है कई में लोकेश में ँर्ग कोडिंग इसलिक नहीं सोग तो यह हम वर्डप्रेस देजाइनर भी डालज रेदा है वर्डपेस दि्जाइनर भी लिख देते हैं अगे आगे वर्डप्रेस Exact के in यह designer वर जो आना यह common R उसके बाद उसके बाद adopt illustrator होता है यह कर लिया expertise में जो है skills है वो और यहां यहां आपकी skills लिकी जाएंगी यहां आपकी services लिकी ना ही जाएंगी ठीक है तो यह book cover design भी डाल दी है मैंने यहां ठीक है तो तकरीबर नॉर्मली जो है ना minimum 10 skills तो डाल देनी चाहिए दो तीन चार पांच अफ़र्ट भी 10 skills ही allow करता है तो दस skills डाल देनी चाहिए अफ़र कर यह है कि वो जड़ा 10 skills से जादा हम नहीं डाल सकते हैं यहां हम जितनी मर्जी डाल दें कोई issue नहीं है उसके बाद है PSD design ठीक है PSD के बारे में अगर किसी को नहीं पता तो यह design होता है वेब साइट का applications का design यह वो PSD बनता है और Photoshop बनता है ठीक है और यहाँ को service होती है PSD to HTML यह फ्रंट-end development में आ जाती है लेकिन इंडिसाइनिंग में भी आ जाती है तो यह PSD to bootstrap कर लो है HTML कर लो यह मैंने bootstrap कर लिए यह मैंने expertise पे डगा दिया और यह मैं एक दो तीन चार पाँचे साथ ठीक है यह मैंने फॉर्टर फॉर्टर टाइम हमने दस skills है न वो डाल दी है ठीक है अगर मजीद हमें इसको improve करना पड़ा तो हम लाजमी करेंगे उसके बात कर लेते हैं हमारी education के education के तो education यहां आप युनिवस्टी कोई यह स्कूल वगर आपके जो एडिकेशन आव जो लेटेस एडिकेशन है न वो डाले ठीक है तो मैं यहां डाल देता हूं कि यू हू एम टी आजाने चाहिए नहीं आडि भाई हमारी पाकिस्तन उनिवर्स्टी स्क्यों नहीं आतिया है यूनिवर्स स्टी ओफ अच्छे में टेकनालोजी या ठीक है टाइचल है वो पी एस की और किसमी की अपने कंपेटर साइश में तो वो डाल देते हैं ठीक है ठीक हो गया और यह रोफ ग्रेजुएशन यह रोख रेजुएशन आपका क्या है तो हम यह यह इंदाल दिया है यहां ठीक है ओहो मिस हो गया है एक दफार दुबारा चे कर लेते हैं यहां हमने पक्स्तान यूनिवर्स्टी ओफ मेनेजमेंट एंट टेकनोलोजी बी एस सी एंड यहां मैंने डाला कम्प्यूटर साइंस ठीक है अपनी फीड जो आपकी जो अरिजिनल लीडियान आपने वही डाली है अगर नहीं है तो कुछ करें एक अदा सैटिफिकेट ले ले लें और इसमें एड़ करें एक दफा में आप पर का प्रफाइल इस वजह से यूड़ा था है सैटिफिकेट मेरे पास नहीं था और वह सैटिफिकेट मांग रहे थे तो यह मैंने भी इसे डाल दिए उसके बास सैटिफिकेट आपके पास कौन सा है तो मैं यहां ग्राफिक डिजाइनिंग का सैटिफि ठीक होगा है एच सिस्टम इंटरनेशनल डाल दिया यहां और येर कौन सा होगा येर हमने तो सार सोला ठीक है एच ओके नेक्स्ट नेक्स्टम बात करने जा रहे हैं हमने स्किल्स भी डाल दी है ठीक है हमने जो है स्किल्स भी डाल दी है हमने डिस्क्रीप्शन भी लिए हमने education भी डाल दी है उसके बाद हमने अपने social media accounts को को connect करने अब कौशिश करो कि social media accounts अप जतने सारे के सारे चीज़ने connect कर लू तो बेहतर है ठीक है नर फॉर एक्जांपल मैं रिबल पर चाता हूँ, रिबल पर अकाउंट होना चाहिए, देख लेते हैं, तो हम इसको कनेक्ट कर लेते हैं, इससे क्या होता है, इससे आप का जो प्रोफाइल की जो अथोरिटी होती है, वो बढ़ जाती है, ठीक है, यह मेरा डिबल से कनेक्ट हो गया, गिट हब बेबी, गिट हब से, कुछ गरो गिट हब से तो लाजमी कर लो, जो खास कर, अगर सबसे नहीं कर सकते तो खास कर जो प्रोफेशनल यूज होती है ना, उससे लाजमी करो, तो यह गिट हब से भी हम कर रहे हैं, अथराइस किया, मैंने यहां, यूसर परसनल अकाउंट, ठीक है, मैं गूगल से भी कर लेते हैं, मतलब कि आपने कोछी चीच कर नहीं, आपने सब से करें, ट्विटर से गूगल से एक दफ़ा बैट के सारे अकाउन बना लें, और उसके बाद इसमें कर लें, जिसे आप कर सकते हैं, ठीक है, आपने खाउन के साथ करती है, शॉरी शॉरी दोबारा करते हैं, ये गूगल, एक दफ़ाइज रीलोड होगा, ठीक है, और इस चीच का अपने खास ख्याल रखने हैं, आपने किसी रॉंग अकाउन के साथ नहीं कर देना, जिस पे आप का पहले सही पर फाइल के साथ थोड बोट लिंक को ये फॉर एक्जापल अपने आप रफाइल बना रहे हैं, बागर कुछ इस तरह का सो तरीके होते हैं, आपने जो हैना इस चीच का खास ख्याल रखने हैं, तो हम गूगल से दोबारा करते हैं, अपने सोशल मीडिया काउंट्स लाजमी करें, ठीक है, लाजम के प्रफाइल जो होते हैं, वो गूगल में असानी से शो हो जाते हैं, इवन बेस्ट डिजाइनर इन पाकिस्तान फ्रीलांसर तो वाफ़र के प्रफाइल शो हो रहे होते हैं लोगों को, तो इससे क्या होता है, उससे भी अच्छा खासा जो हैना हमें, ऑर्डर मिल जाते है ठीक है, और यहां से अपना जो, भी हैंस पर भी कनेक्ट कर लो, स्टैक और फ्लो पर भी कनेक्ट कर लो, फेस्बुक पर भी कनेक्ट कर लो, ठीक है, तो इस तरहां यह कंप्लीट आपने सोशल मीडिया काउंट्स को अपने जो हैना इसके साल लगा है, तो यह हो गया हमारा हमें इसको seller profile पर लेकर जाना है तो अगर आपके पास अकाउंट नहीं है तो चितना हो सके इसको मजईद professional खेंगे अगर कोई question ever live session में पूछ लें पेज पर फूछ लें ग्रूप में पूछ लें हमारा group join करें Facebook page लाइक करें इंशाला आने वाली वीडियो में मज़ीद information मिलेंगी thank you so much अपना ख्यार रखिएगा टेक के और गुडबाई